सो गाइस, आज के video में हम बात करने वाले हैं N lab X7 के बारे में, जो कि है यहाँ पर डुअल चैनल पावर एम्पलीफायर, जो कि काफ़ी हेवी एम्पलीफायर है। यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ दोस्तों कि यहाँ पर दो बेस आप इसमें कितने हज़ार वाट तक के चला सकते हैं, एंड यहाँ पर चार बेस आप कितने हज़ार वाट तक का चला सकते हैं, एंड यहाँ पर आठ बेस आप कितने हज़ार वाट तक के यहाँ पर चला सकते हो। यहाँ पर साथ ही साथ मैं आपको बताने वाला हूँ इस एम्पलीफायर के स्पेसिफिकेशन, यहाँ पर डंपिंग फैक्टर आपको कितना मिलने वाला है और इसमें हम कितना वोल्टेज करंट देंगे तो एम्पलीफायर वर्किंग करेगा। सो यहाँ पर सारे चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ। यहाँ पर पहले हम कमेंट देख लेते हैं। तो यहाँ पर कमेंट आप देख सकते हो, काफ़ी लंबा नाम इसका नाम है, जिनका भी भाई का कमेंट है, काफ़ी लंबा नाम है तो आप पढ़ लेना। जय भाई का मैं यहाँ पर शॉर्टकट में बताता हूँ, जय भाई का कमेंट है, N lab X7 पर video बनाओ and load calculation with price. So guys, यहाँ पर मैं आपको Lod calculation के साथ बताने वाला हूँ। एंड यहाँ पर प्राइस तो मैं आपको नहीं बता सकता क्योंकि मैं प्राइस जो है कंफर्म नहीं हूँ। तो अगर आपको पता है या फिर आपके पास ये एम्पलीफायर है तो आप इस एम्पलीफायर का प्राइस नीचे Comment में जरूर बता दीजिएगा, मैं आपका Comment का पिन कर दूंगा तो दूसरे भाई का हेल्प हो जाएगा प्राइस से रिलेटेड। तो हम बात कर लेते हैं N lab amplifier के बारे में, जो कि है एक्स सीरीज का एम्पलीफायर, जो कि इसका मॉडल नंबर है X7। सो एम्पलीफायर आप देख सकते हो दो चैनल का एम्पलीफायर है। यहाँ पर इंडिकेटर आपको लाइट मिल जाते हैं एंड पावर ऑन ऑफ का स्विच मिल जाता है और काफ़ी अच्छा एम्पलीफायर है। तो चलिए बात कर लेते हैं फटाफट से यहाँ पर Lod calculation के ऊपर। लेकिन पहले मैं आपको बताना चाहूँगा इसका स्पेसिफिकेशन। सो यहाँ पर आउटपुट के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर एट ओम्स के ऊपर 1800 वाट का पर चैनल आउटपुट आपको मिलेगा एंड फोर ओम्स के ऊपर 3500 वाट का पर चैनल आउटपुट आपको मिल जाएगा। टू ओम्स के ऊपर 4000 वाट का पर चैनल आउटपुट आपको मिल जाएगा इस एम्पलीफायर में। अगर आप ब्रिज मोड में चलाना चाहते हैं इस एम्पलीफायर को तो एट ओम्स के ऊपर आपको 6500 वाट का ब्रिज में आपको पावर मिल जाएगा। एंड अगर फोर ओम्स में ब्रिज में अगर आप चलाते हैं तो यहाँ पर फोर ओम्स में आपको 4500 वाट का आउटपुट आपको मिल जाएगा। और बात करते हैं यहाँ पर डंपिंग फैक्टर के बारे में, तो यहाँ पर डंपिंग फैक्टर इसमें 800 आपको मिल जाता है। एंड यहाँ पर अगर हम बात करते हैं वोल्टेज के ऊपर, अगर हम इसमें वोल्टेज देते हैं तो कितना देंगे, तो ये एम्पलीफायर आपको 190 वोल्ट से लेकर के दो वोल्ट तक वर्किंग करेगा। आप इतना वोल्टेज में इस एम्पलीफायर को चला सकते हो। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर एम्पलीफायर का वेट के बारे में। सो यहाँ पर इसका नेट वेट है 45 केजी, मतलब 45 केजी का एम्पलीफायर है। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं काफ़ी अच्छा वेट आपको मिल जाता है एम्पलीफायर में। एंड बात कर लेते हैं तो यहाँ पर आपको चार फैन मिल जाता है इस एम्पलीफायर में। तो काफ़ी अच्छा यहाँ पर एम्पलीफायर जो है काफ़ी कूल रहने वाला है क्योंकि यहाँ पर चार फैन यूज़ किया गया है। एंड अगर आप इस एम्पलीफायर के लेते हो कहीं से भी तो यहाँ पर तीन तीन साल का वारंटी भी आपको मिल जाता है, तो काफ़ी अच्छी बात है। तो यहाँ पर हम सीधी सीधे बात कर लेते हैं यहाँ पर स्पीकर के ऊपर, जैसे कि Lod calculation हम कैसे करें, करेंगे दो बेस, चार बेस या फिर आठ बेस से रिलेटेड। तो यहाँ पर हम पहले दो बेस हम चलाते हैं तो कितने हज़ार वाट तक का चला सकते हैं। तो यहाँ पर पंद्रह सौ वाट से लेकर के दो हज़ार वाट का स्पीकर आप चला सकते हो इस एम्पलीफायर में, जो कि काफ़ी अच्छा रहेगा। यहाँ पर 1500 से मतलब कहने का ये है 1500 से आरएमएस या फिर 2000 वाट का आरएमएस। और यहाँ पर हम बात करते हैं तो यहाँ पर आपको 1800 वाट का भी यहाँ पर काफ़ी अच्छे से चला सकते हैं आरएमएस वाले। सो यहाँ पर 1500 से लेकर के 2000 वाट के जो स्पीकर आते हैं वो स्पीकर आप इसमें चला सकते हो, काफ़ी अच्छे से और काफ़ी अच्छा बेस भी आपको मिल जाएगा। बात करते हैं चार ओम के ऊपर, मतलब फोर ओम्स के ऊपर, दो स्पीकर एक चैनल में, दो स्पीकर दूसरे चैनल में। सो यहाँ पर हम यूज़ करने वाले हैं, यहाँ पर आप 1500 वाट से लेकर के 1800 वाट का चार बेस आप यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पर आप समझ सकते हो मैं आपको क्या बताने की कोशिश करूँगा। तो यहाँ पर 1500 वाट आरएमएस से लेकर के 1800 वाट आरएमएस तक आप यहाँ पर चार बेस यूज़ कर सकते हैं, दो बेस एक चैनल में, दो बेस दूसरे चैनल में। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर टू ओम्स के ऊपर। जैसे कि अगर आप चार बेस सॉरी आठ बेस चलाना चाहते हो, चार बेस एक चैनल में, चार बेस दूसरे चैनल में, तो यहाँ पर रिकमेंड मैं नहीं करूँगा। लेकिन अगर आप चलाना चाहते हो तो यहाँ पर Lod calculation मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर अगर आप आठ बेस चलाते हैं तो यहाँ पर 800 वाट आरएमएस और 1000 वाट का एईएस आप चला सकते हो। तो यहाँ पर आप 800 वाट का चार बेस एक चैनल में और 800 वाट का चार बेस दूसरे चैनल में आप चला सकते हो। एंड अगर एईएस पावर में है तो 1000 वाट तक का भी आप चला सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आएगी, काफ़ी अच्छा चल जाएगा। लेकिन मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा कि यहाँ पर टू ओम्स के ऊपर आपको बेस जो है उतना अच्छा नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर आप एट ओम्स के ऊपर यूज़ करिए या फिर फोर ओम्स के ऊपर यूज़ करिए, काफ़ी बेस्ट रिजल्ट आपको मिल जाएगा इस एम्पलीफायर में। सो यहाँ पर अब बात रही तो यहाँ पर सारा चीज़ मैंने आपको बता दिया है। और यहाँ पर प्राइस से रिलेटेड था, यहाँ पर जो प्राइस भाई ने पूछा था प्राइस भी, तो प्राइस जो है कंफर्म नहीं हुआ, अगर कंफर्म हो जाएगा तो कमेंट कर दूंगा। एंड अगर आपको पता है इस एम्पलीफायर का प्राइस तो नीचे Comment में जरूर बता दीजिए बता दीजिएगा, मैं उस Comment को पिन कर दूंगा, तो अगले भाई का जो है वो सवाल का जवाब मिल जाएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले video में, नीचे Comment में जरूर बताइएगा video कैसा लगा, video किस टॉपिक पर चाहिए। तो चलिए मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।